कंप्यूटर दक्षता परीक्षा यानी computer proficiency test, इसके लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपको देखनी चाहिए। इसमें हम MS Word की जो होम टैब में कॉमन यूजेस के मेन्यूज़ हैं उन पर बात करेंगे। जो फर्स्ट सेक्शन है यहाँ पर ये टैब कहलाता है पहली बात, और ये पूरे जो हैं वो मेन्यूज़ हो गए। एंड इन मेन्यूज़ को जो व्यवस्थित किया गया है वो सेक्शन वाइज, जैसे clipboard section, font section, paragraph section, style section and editing section. ठीक है, तो पहला जो सेक्शन है वो क्लिपबोर्ड का है और इसमें cut, copy, paste and format painter, ये चार चीज़ें रखी गई हैं। कट का मतलब बेसिकली होता है किसी भी सिलेक्टेड कंटेंट को वहाँ से मेनली या पूरी तरह से उठा लेना। जैसे ड्रैग एंड ड्रॉप में होता है ना, उठा लिया ना टोटल कंटेंट वहाँ से, ठीक है। वैसे ही क्या होता है, यहाँ ड्रैग एंड ड्रॉप नहीं होता, ये यहाँ से कट करके मेमोरी में स्टोर होता है और वहाँ से दूसरी जगह ले जा कर के हमें, जैसे ड्रैग मतलब उठाना, ड्रॉप मतलब पेस्ट करना, तो वैसे ही कट मतलब उठाना और पेस्ट मतलब वहाँ पर छोड़ देना उसे, ठीक है। तो वैसे यहाँ पर जब हम किसी कंटेंट को सेलेक्ट करते हैं, राइट क्लिक, कट किया या फिर सेलेक्टेड कंटेंट और कट किया, तो वहाँ से वो उठ जाता है, मेमोरी में आ जाता है और जहाँ पे भी हम रखते हैं उसे वहाँ पर या तो राइट क्लिक करके पेस्ट कर दें या फिर यहाँ से पेस्ट कर दें, ठीक है। तो ये कट का, अब कट हो या कॉपी हो, दोनों ही पेस्ट के बिना अधूरे होते हैं। जैसे सिंपल है, अगर मैं किसी कंटेंट को यहाँ से ड्रैग कर रहा हूँ तो जाहिर सी बात है ये तब तक पूरी नहीं होगी प्रोसेस जब तक कि वो ड्रॉप नहीं हो जाता, ठीक है। तो केवल कट से कुछ नहीं होता, पेस्ट उसका फाइनल डेस्टिनेशन होता है, ठीक है। कॉपी में क्या होता है, वो कंटेंट वहाँ तो रहता है, कॉपी करेंगे तो वो कंटेंट वहाँ तो रहेगा और जहाँ पर ले जाके आप पेस्ट करेंगे वहाँ भी पहुँच जाएगा, मतलब डुप्लीकेट, ठीक है। जैसे कहते हैं ना कि हम ड्रैग एंड ड्रॉप में किसी चीज़ को कंट्रोल के साथ कॉपी करते हैं तो वो वहाँ तो रहती है बट यहाँ भी आ जाती है। मतलब अगर आप कंट्रोल सी या कॉपी करते हैं या फिर कंट्रोल के साथ ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं तो वो चीज़ भी सेम टास्क करती है, ठीक है। तो ये कट, कॉपी एंड पेस्ट हो गया। अब फॉर्मेट पेंटर क्या होता है, जैसे सपोज़ कीजिए इस पर मैंने कुछ फॉर्मेटिंग कर दी, यहाँ पर मैंने बैकग्राउंड कलर इसका येलो कर दिया एंड इसका जो टेक्स्ट का कलर है वो मैं इसको आ, ये कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो अब अगर इस कंटेंट की जो फॉर्मेटिंग है मैं अगेन दोबारा दो बार क्लिक नहीं करना चाहता तो मैं इसको सिलेक्ट करूँगा और फॉर्मेट पेंटर पर क्लिक कर दूंगा। इससे क्या होगा कि इसने इसे कॉपी कर लिया। अब मैं जहाँ कहीं इसको देखो ब्रश बन गया है मेरे कर्सर पे, अब मैं जहाँ इसे छोड़ूंगा, जहाँ पे क्लिक करूँगा उस चीज़ में वो फॉर्मेटिंग अप्लाई हो जाएगी। देखो हो गई, अब बस काम ख़त्म। ये वन टाइम होता है, एक बार ही इसकी ये कमांड काम करती है। अगर आपको फिर से फॉर्मेटिंग कॉपी करनी है तो आप फिर से सिलेक्ट कीजिए एंड फॉर्मेट पेंटर पर क्लिक कीजिए एंड देन फिर जहाँ पे ड्रॉप करना है वहाँ पे क्लिक कर दीजिए। तो ये ऐसे काम करता है। कट में क्या हो रहा है, कंटेंट कॉपी हो रहा है, कंटेंट कट हो रहा है, कॉपी में कंटेंट कॉपी हो रहा है। फॉर्मेट पेंटर में उसकी फॉर्मेटिंग कॉपी होती है। क्लियर। फॉन्ट सेक्शन में मूव करते हैं। यहाँ उसका फॉन्ट का नेम होता है, मतलब जो कंटेंट हमारा है वो किस फॉन्ट में है। तो आप इसको देखें, कर्सर रख दें तो ये बाय डिफ़ॉल्ट उसका नाम शो करता है। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे आ, कुछ A B C D type कर दूँ तो अभी आप देखो इसका फॉन्ट बदल गया, कैलिवरी बॉडी हो गया कि जो कंटेंट मैंने टाइप किया है ना वो कैलिवरी बॉडी में है एंड ये जो कंटेंट टाइप है वो मंगल में है। देखो मैं कर्सर सिर्फ मूव कर रहा हूँ, ये उसका उसका एक्चुअल नेम बता रहा है कि वो किस फॉन्ट में टाइप हुआ है। ठीक है, साइड में उसका आप साइज देख सकते हैं। ये जो एरो आप देख रहे हैं ना, इससे उसका और भी लिस्ट खुल के आता है कि जैसे ये जो कंटेंट है इसको मैं किस फॉन्ट में अप्लाई करना चाहता हूँ। जैसे मैंने सेलेक्ट किया, एरो पर क्लिक किया तो ये जो जितने फॉन्ट हैं वो अप्लाई हो जाते हैं। अब चूंकि ये कंटेंट यूनिकोड है तो इस पर वही इफेक्ट करेंगे जिनके सामने देवनागरी लिखा होगा। ठीक है, जैसे अगर मैं इस पर कृतिदेव लगाऊं तो वो इफेक्ट नहीं करेगा क्योंकि वो नॉन यूनिकोड फॉन्ट है, ज़्यादा कुछ इफेक्ट देगा ही नहीं उस पर। लेकिन जिनके सामने देवनागरी लिखा है अगर मैं उनको अप्लाई करता हूँ, देखो आप ये देखो चेंजेस हो रहे हैं उसमें, हो रहा है, देखो ये देखो, तो जिनके सामने भी देवनागरी लिखा है, क्योंकि यूनिकोड में काम कर रहा हूँ ना इस वजह से, ठीक है, तो ये बेसिकली फॉन्ट को बदलने के लिए अगर कहा जाए कि आपसे वो कोकिला फॉन्ट अप्लाई कर दो तो सिंपली सेलेक्ट करो कंटेंट को और यहाँ पर जाओ और देखो कोकिला कहाँ पर है, या फिर आप मैनुअली यहाँ पर टाइप कर सकते हैं के ओ के, वो आ जाएगा, देन एंटर दबा दो तो वो सिलेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अब अगर आपसे कहा जाए कि उसकी फ़ॉन्ट साइज़ बदल दो, बाय डिफ़ॉल्ट इसकी फ़ॉन्ट साइज़ टेन है, लेकिन अगर आपसे कहा जाए कि इसको सिक्सटीन कर दो तो आप इस सूची से कर सकते हैं या फिर मैनुअली यहाँ पे सिक्सटीन टाइप करके एंटर प्रेस कर सकते हैं, तो ये फ़ॉन्ट साइज़ बदल गई। इसके अतिरिक्त आप देखें कि इसके साइड में ये दो जो छोटा ए बड़ा ए बने हुए हैं। बड़ा ए फॉन्ट साइज़ बढ़ाने के लिए काम करता है, जैसे आप इसको सेलेक्ट करके क्लिक करें तो वो देखो बढ़ाता जाएगा। ठीक है, बट हमें इसमें आइडिया नहीं लगता कि कितना बढ़ रहा है क्योंकि वो यहाँ पर दर्शा नहीं रहा है। ठीक है, और छोटा ए उसी क्रम में इसको छोटा करता जाता है। ठीक है, उसके साइड में है चेंज केस। तो हालांकि हिंदी में तो केस का कोई मतलब नहीं होता, बट अगर कंटेंट अंग्रेजी में है, जैसे मैं कुछ लिख देता हूँ यहाँ पे, Amit is a good boy, ठीक है, सॉरी, तो ये क्या है, इसको मैं हटा ही देता हूँ, ठीक है। अभी मेरे पास एक सेंटेंस है, तो बाय डिफ़ॉल्ट ये रॉन्ग है ग्रामर के हिसाब से, क्योंकि पहला कैरेक्टर कैपिटल होना चाहिए, ठीक है। तो ये चेंज केस इसी काम आता है कि सेंटेंस केस में अगर मैं कर दूं तो पहला कैरेक्टर इसका बड़ा हो जाएगा, बाकी ये सब नॉर्मली काम करेंगे। क्यों नहीं हो रहा, काम नहीं कर रहा है, कोई बात नहीं, अब ये काम कर रहा है, मैंने मैनुअली इसे किया हुआ है। अगर मैं इसका लोअर केस करूं तो सारे लोअर हो गए, देखो सेंटेंस केस नहीं हो रहा था, पता नहीं क्यों नहीं हो रहा, शायद कोई बग है। अपर केस करूंगा तो अपर हो रहा है। कैपिटलाइज ईच वर्ड, मतलब हर एक वर्ड का हर पहला कैरेक्टर बड़ा हो जाए, ठीक है। तो ये चेंज केस बेसिकली होता है केवल और केवल अंग्रेजी में, ठीक है। हम यहाँ पर फ़िलहाल हिंदी में काम कर रहे हैं तो मैंने बस बता दिया। और ये जो है वो फॉर्मेटिंग क्लियर करने के लिए, जैसे कि मैंने इसमें फॉन्ट साइज अप्लाई करी है, इसका फॉर्मेटिंग भी बदला है, तो अगर इसकी फॉर्मेटिंग क्लियर करनी है तो आप देखो ये सब चीज़ें चली गई, ठीक है। इसका कलर भी चला गया, इसका जो डिफ़ॉल्ट फॉन्ट था मंगल वो वापस आ गया है, ठीक है। बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन, ये टेक्स्ट को बेसिकली हाईलाइट करने के लिए होते हैं अगर आप प्रिंटेड पेपर पे दिखाना चाहें, क्योंकि कलर बेसिकली सॉफ्ट में दिखता है, प्रिंटेड पे तो दिखेगा नहीं ब्लैक एंड वाइट में। तो ये हमें कंटेंट को हाईलाइट करने में मदद करती हैं। बोल्ड का मतलब होता है थोड़ा सा मोटा कर देना, इटैलिक का मतलब तिरछा कर देना, अंडरलाइन का मतलब उसके नीचे लाइन खींच देना, ठीक है। तो अगर आपसे कहा जाए कि बोल्ड कर दो तो सेलेक्ट करो, सिंपली कंट्रोल बी कर दो, या फिर यहाँ से बी पर क्लिक कर दो, आई पर कर दो, यू पर कर दो। इसके अतिरिक्त कुछ चीज़ें आप अगर सॉफ्टवेयर में टाइप करते हैं, टाइपिंग या स्टेनो सॉफ्टवेयर में, तो वो स्ट्राइक थ्रू कर देते हैं, उसका मतलब वो गलत है। जैसे इसको स्ट्राइक थ्रू कर देते हैं तो इसका मतलब ये गलत हो गया, ये फ़िलहाल मान्य नहीं है, या फिर ये इट इज़ नॉट करेक्ट, ठीक है। तो स्ट्राइक थ्रू कुछ ऐसे बीच में लाइन खींची जाती है। अंडरलाइन क्या होता है, नीचे लाइन खींचती है, और स्ट्राइक थ्रू बीच में लाइन खींचती है, ठीक है। और ये जो है ना स्क्वायर और डाउन वाला, ये बेसिकली मैथमेटिकल या फिर वर्ग सेंटीमीटर इस टाइप के उनमें आते हैं। हालांकि यहाँ पे मैं बता दे रहा हूँ, जैसे कि आपको सी ओ टू लिखना है तो क्या होगा कि जैसे मुझे टू को अपर साइड में चाहिए तो मैं इस पर क्लिक करूँगा या फिर शॉर्टकट यूज़ करूँगा। देखो शॉर्टकट भी आपको बता रहा है, कंट्रोल शिफ्ट और प्लस, क्लियर।
सुपर मतलब ऊपर, सब मतलब डाउन, ठीक है। तो ये शॉर्टकट अप्लाई कर सकते हैं या फिर आप माउस का यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि एग्ज़ाम में क्या होता है कि मोस्टली चीज़ें बटन जो है ब्लॉक कर दिए जाते हैं, तो शॉर्टकट ना यूज़ करें तो बेस्ट है। आप सिंपली सिलेक्ट करें, माउस से क्लिक करें, वो आपकी एक कमांड मानी जाती है, ठीक है, क्लियर। तो इस प्रकार से आप सुपर और सबस्क्रिप्ट को चेंज कर सकते हैं। हालांकि ये स्टाइल है, टेक्स्ट का इफेक्ट है, आप चाहें तो देख सकते हैं, कुछ खास नहीं है, फॉर्मेटिंग में पूछा नहीं जाता क्योंकि ये वर्क का एक हिस्सा नहीं है, तो सिर्फ टेक्स्ट को थोड़ा सा लुक देने के काम आता है। देखो तो हो सकता है आप कोई दूसरा ऑफिस यूज़ कर रहे हो, ये सब चीज़ें आपको ना दिख रही हों स्टाइल वाली, तो इन्हें आप इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। बैकग्राउंड कलर, जैसा कि मैंने शुरुआत में ही बताया था, बैकग्राउंड कलर क्या होता है। सॉफ्ट कॉपी में या फिर कलर कॉपी में हम उस चीज़ को हाईलाइट करते हैं, हाईलाइटर के तौर पे, ठीक है। फॉन्ट कलर, हाईलाइट कलर में क्या होता है, कलर का बैकग्राउंड बदलता है, और फॉन्ट कलर में क्या होता है, उस फॉन्ट का कलर बदलता है। जैसे कि मैं इसमें रेड कर दूं तो केवल फॉन्ट का कलर बदलता है, जबकि ये हाईलाइट वाला बैकग्राउंड कलर, दोनों में अंतर है ना। ये ए भी पीला दिखाता है बाय डिफ़ॉल्ट, अगर इसमें मैं ऐसा कर दूँ तो कलर बदलता है, बट बाय डिफ़ॉल्ट वो पीला दिखाता है। ए भी बना होता है, पेन बनी होती है ब्रश टाइप का, ठीक है। और ये केवल ए बना होता है, उसके नीचे कलर, क्योंकि यहाँ पर ए और भी जगह बना है, ये देखो यहाँ भी बना है, ठीक है, इस वजह से इसके नीचे कलर दर्शाया गया है। तो ये फॉन्ट का कलर है, ये बैकग्राउंड कलर है। इसके अलावा यहाँ पर एरो सेक्शन है, ये मैं अभी नहीं बता रहा हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गहराई की चीज़ें हैं और मतलब इतना गहरा भी नहीं पूछा जाता। जो बेसिक आपके कमांड हैं वो यहाँ पर आपके क्लियर हो जाते हैं, ठीक है। और अब अगले सेक्शन में अगर हम मूव करें पैराग्राफ, तो यहाँ पर क्या है कि कुछ बुलेट्स हैं, नंबरिंग है और ये ए बी सी डी के सब नंबरिंग्स हैं, ठीक है, मल्टी लेवल लिस्ट। उसके बगल में इंडेंट है। इनका काम क्या होता है, जैसे कि हमारे पास कुछ पैराग्राफ हैं, अगर आप इनको, सॉरी फॉर्मेटिंग अप्लाई हो गई है, छोड़ो, और यहाँ पर जैसे मैं बुलेट्स डालना चाहूँ, बुलेट्स में क्या होता है कि उसमें वन टू थ्री सीरियल नहीं होता, तो अगर आप कोई कंटेंट आगे पीछे करते हैं तो उसमें पता नहीं चलता कि कौन एक नंबर था कौन दो नंबर पर, बाद में आपको एडजस्टमेंट नहीं करना पड़ता, ठीक है। तो बुलेट्स में क्या होता है, केवल ये गोल गोल बिंदी या स्टार जो भी आप चाहें इसमें स्टाइल चूज़ कर सकते हैं, जैसे ये, ये या फिर ये या फिर कुछ भी जो आप तय करें उस हिसाब से केवल पॉइंट्स टाइप के बन जाते हैं। जबकि नंबर्स में क्या होता है, उसमें एक क्रम जनरेट होता है कि ये एक नंबर है, वो दो नंबर है, ए है, बी है, सी है, जो भी है, ठीक है। तो इतना अंतर है बस। जैसे कि अगर आपको कोई कंटेंट लिखना है इसमें सीरियलिटी कोई मायने नहीं रखती तो आप बुलेट्स का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जहाँ पर सीरियलिटी मायने रखती है कि ये एक नंबर पे आएगा वो दो नंबर पे आएगा, वहाँ पर हम नंबरिंग का यूज़ करते हैं। तो अगर आपसे कहा जाए कि किन्हीं तीन पैराग्राफ में बुलेट्स डाल दो या फिर नंबरिंग डाल दो, नंबरिंग में आपको वन टू थ्री डालना है, ए बी सी डालना है, रोमन डालना है, कैसे डालना है वो आपको कहा जाएगा। तो आपको सिंपली तीनों को सेलेक्ट करना होगा, जितने भी कहा जाए उतनों को सिलेक्ट करो, जाके वैसा नंबरिंग या फॉर्मेटिंग अप्लाई कर दो। क्लियर। अब बात करते हैं इंडेंट की। आप एक चीज़ देखें, जैसे ये पैराग्राफ है, ये यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, बट ये यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। क्यों? क्योंकि इसमें बुलेट्स या नंबरिंग डाल दी गई है। लेकिन विदाउट बुलेट्स और नंबरिंग डाले हम पैराग्राफ को थोड़ा सा अंदर से स्टार्ट करना चाहें तब हमारे लिए इंडेंट काम करता है। जैसे कि ये पैराग्राफ है और ये अभी दोनों साथ में स्टार्ट हो रहे हैं, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि इसमें हमें बुलेट्स नंबरिंग कुछ भी ना डालूँ, फिर भी ये थोड़ा सा अंदर की साइड से स्टार्ट हो। ठीक है, तो इसके लिए इंडेंट है ये वाला, तो देखो ये खिसक गया उस तरफ और ये बैक, मतलब थोड़ा सा कंटेंट का मार्जिन चेंज होता है। क्लियर है ना? जैसे एक पैराग्राफ है, ये मेन पैराग्राफ है, उसके अंदर कुछ और भी पैराग्राफ हमें बनानी है, तो हम इस प्रकार से बनाते जाएंगे। हमें बुलेट्स नहीं यूज़ करना, लेकिन हमें मार्जिन में थोड़ा सा बदलाव चाहिए, जिससे कि ये पता चले कि ये जो पैराग्राफ है इसके अंदर का ये कंटेंट हमने थोड़ा सा डिवाइड करके लिखा है। बाद के कंटेंट हमारे वापस मेन पैराग्राफ की मार्जिन से स्टार्ट होंगे। ठीक है, तो ऐसे करने के लिए हमें इंडेंट का यूज़ करना पड़ता है। अगर कोई पहले से इंडेंटेड है तो हम उसे सही कर सकते हैं लेफ्ट और राइट इंडेंट का यूज़ करके। सॉर्टिंग तो खैर पैराग्राफ में थोड़ी सॉर्टिंग होती है, तो ये तो कोई मतलब नहीं है। ठीक है, पैराग्राफ साइन ये बेसिकली दर्शाता है कि लाइन कहाँ ब्रेक हुई। अगर आप क्लिक कर देंगे ना तो ये उल्टा पी, देखो जहाँ जहाँ बना हुआ है दैट मीन्स वहाँ पर लाइन ब्रेक हुई है, आपने एंटर प्रेस किया हुआ है। ठीक है, तो ये बहुत ही ज़्यादा खास चीज़ नहीं है और इसका यूज़ भी नहीं होता, सो आप इसे इग्नोर कर दें। अब आते हैं अलाइनमेंट पर। अभी आप देखो टेक्स्ट जो है लेफ्ट साइड थोड़ा सा प्रॉपर दिख रहा है, बट राइट साइड ये टूटा फूटा सा बड़ा अजीब सा दिख रहा है। ठीक है, तो ऐसे कंटेंट को आपको क्या करना है, वो कहते हैं कि सेंट्रल अलाइन कर दो। बाय डिफ़ॉल्ट ये कौन सा अलाइन है, लेफ्ट। ठीक है, अगर सेंटर कर देंगे तो वो बीच में आ जाएगा, राइट साइड से दाएं बाएं से टूटा फूटा दिखेगा। राइट कर देंगे तो राइट में प्रॉपर दिखेगा, लेफ्ट में टूटा फूटा दिखेगा। जस्टिफाइड में क्या होता है, दोनों साइड प्रॉपर दिखता है। ठीक है, तो अगर आपसे कहा जाए कि थर्ड पैराग्राफ को सेंटर अलाइन कर दो, तो कुछ नहीं करना है, simply click and centre line. Shortcut भी आप यूज़ कर सकते हैं, इस पर ले जाइए कंट्रोल ई फॉर सेंटर। ठीक है, हालांकि शॉर्टकट एग्जाम में ना यूज़ करें तो बेस्ट है, क्योंकि वो थोड़ा सा मैचिंग के लिए थोड़ा सा वो सॉफ्टवेयर का यूज़ करते हैं, तो कमांड में डिफरेंस जब होता है तो वो थोड़ा परेशानी आती है। ठीक है, तो माउस जब उन्होंने अप्लाई किया है, दिया है, तो हम उसके ज़रिए यूज़ करें।
ओके, सो ये तो हो गए इंडेंट। अब हम बात, सॉरी अलाइनमेंट। अब हम बात करते हैं लाइन स्पेसिंग की। जैसे ये जो सारे कंटेंट, मैं सारे को ना बाय डिफ़ॉल्ट फॉर्मेट कर देता हूँ, सॉरी मैं ना नए सिरे से पेस्ट करता हूँ, इसमें कलर बहुत ज़्यादा डाल दिया मैंने, ये लीजिए, ठीक है। इसके फॉर्मेटिंग क्लियर कर देता हूँ। ओके, अभी हमारे पास नॉर्मल कंटेंट है और अब हमें इसमें थोड़ी सी लाइनिंग, लाइन की स्पेसिंग बदलनी है। अभी पैराग्राफ के बाद हम जब ब्रेक करते हैं तो लाइनों के बीच में स्पेस है, दो पैराग्राफ के बीच में स्पेस है। हम चाहते हैं कि इन लाइनों के बीच में भी स्पेस आ जाए। तो अभी बाय डिफ़ॉल्ट ये 1.15 का है, ठीक है। अगर हम इसे डेढ़ करना चाहें तो आप देखेंगे कि इसमें अंतर हो रहा है। मतलब यहाँ पे देखो, जहाँ मैंने सेलेक्ट किया वहाँ पे आप देखो बढ़ रहा है स्पेसिंग, बढ़ रहा है, तो ये लाइन स्पेसिंग है, ठीक है। किसी कंटेंट को अगर आपको एक पेज में एडजस्ट करना है या थोड़ा सा विजिबिलिटी उसकी बढ़ानी है, क्लियर करना है, तो आप स्पेसिंग अकॉर्डिंगली यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अभी आप देख रहे हैं कि पैराग्राफ के पहले, मतलब दो पैराग्राफ के बीच में स्पेस है। दैट मीन्स इसके बाद, पैराग्राफ के बाद वो लगा हुआ है स्पेस। तो आप देखेंगे ना, रिमूव स्पेस आफ्टर पैराग्राफ, अभी लगा हुआ है तो रिमूव आ रहा है, नहीं लगा होता तो वो ऐड आता। जैसे आ रहा है ऐड स्पेस बिफोर पैराग्राफ, अभी आफ्टर लगा है तो रिमूव कह रहा है। जैसे मैं रिमूव कर दूंगा तो देखो यहाँ के बाद स्पेस हट गया है, ठीक है। तो अगर ऐसा कहा जाता है कि फर्स्ट पैराग्राफ के बाद आपको स्पेस देना है, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप एंटर दबा दो, ये नहीं, बिल्कुल नहीं। आप सिंपली इस पैराग्राफ में कर्सर रख दो और यहाँ पर जाओ, ऐड स्पेस आफ्टर पैराग्राफ, ये अपने आप स्पेस ऐड होगा। ये ऐसा स्पेस है जिसे आप डिलीट नहीं कर सकते एंटर या बैक स्पेस से, ठीक है। तो ऐसे आप पहले और बाद में स्पेस दे सकते हैं पैराग्राफ के, ठीक है। अब आते हैं फॉर्मेटिंग पर, ठीक है। ये भी एक पेंट और बटन टाइप का है। इसमें और इसमें केवल इतना अंतर है कि ये जो कंटेंट था जो हमने सेलेक्ट किया था उसका बैकग्राउंड बदल रहा था। जैसे जितना हमने सेलेक्ट किया उसका बैकग्राउंड बदला, लेकिन ये जो बाल्टी वाला साइन है ये एंटायर पैराग्राफ का कलर बदल देगा। जहां हमारा कर्सर है मैंने कुछ सेलेक्ट नहीं किया, लेकिन अभी आप देखो ये पूरे के पूरे पैराग्राफ का कलर बदल रहा है, भले ही वहाँ पे कंटेंट नहीं है, देखो यहाँ पे बदल गया लेकिन, ठीक है। तो हाईलाइट कलर और पैराग्राफ का जो कलर है या बैकग्राउंड या शेडिंग कलर है वो पूरा का पूरा इफेक्ट करता है, ठीक है। अब ये जो टेबल आप देख रहे हैं ना, ये जो बॉर्डर्स, ये क्यों काम आते हैं? जैसे इस पैराग्राफ अकेले को हमें थोड़ा सा कैद करना है, ठीक है। बेसिकली ये जो बॉर्डर्स होते हैं वो टेबल के काम आते हैं। तो टेबल में अगर बॉर्डर का हाइड वाइड करना है तो नो बॉर्डर कर दो, कुछ दिखेगा नहीं, ठीक है। आउटसाइड बॉर्डर करना है तो outside border, inside, left, right, कैसे आपको बॉर्डर करना है वो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। जैसे मैं केवल एक पंक्ति के नीचे बॉर्डर डालना चाहूँ, इस पैराग्राफ के नीचे केवल एक लाइन खींचना चाहूँ तो मैं ऐसे खींच सकता हूँ। क्यों? डाउन साइड मैंने केवल डाउन साइड वाला मैंने ये सिलेक्ट किया, बॉटम बॉर्डर बस। तो ये मैंने कुछ नहीं किया, अंडरलाइन नहीं किया, कुछ नहीं किया, बस केवल एक लाइन खींच दी है बस, और कुछ नहीं किया। टेबल की तरह से एक लाइन खींची बस, ना मैंने कोई टेबल डाली ना कुछ किया। तो ये बॉर्डर डालना, ठीक है। और ये स्टाइल बेसिकली वो जो प्री प्री डिफाइंड या प्री फिक्स्ड स्टाइल है, बेसिकली ये डिसाइड है अंग्रेजी कंटेंट के लिए, क्योंकि जो वर्ड है वो इंग्लिश लोगों ने बनाया है, तो उन्होंने अपने लोगों की सहूलियत के लिए थोड़ी सी पहले से ही फॉर्मेटिंग सिलेक्ट कर रखी है कि इसमें हेडिंग में ये कलर रहेगा, ये फॉन्ट रहेगा, ये साइज रहेगी, वो सब चीज़ें। हालांकि आप भी बना सकते हो, यहाँ पे कस्टम कर अप्लाई कर सकते हो, क्रिएट कर सकते हो, फॉर्मेटिंग क्लियर कर सकते हो, खुद की स्टाइल बना सकते हो अगर चाहिए तो। ये कोई यूज़ नहीं करता, बहुत कम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये एडिटिंग सेक्शन है, find, replace and select. Find का क्या यूज़ है? फाइंड बेसिकली यहाँ पर इस पैराग्राफ को आप बारीकी से ढूंढें किसी शब्द को, थोड़ा सा वक्त लेगा, लेकिन फाइंड पर अगर आप क्लिक कर दें तो यहाँ एक्चुअली ये 2019 है तो साइड में खुल रहा है, बट अगर 2007 या 10 होगा तो वो बाय डिफ़ॉल्ट पॉपअप के तौर पे खुलता है, ठीक है। सो फाइंड आपको क्या करना है, यहाँ पर लिख दो और वो चीज़ें फाइंड हो जाती हैं। जैसे मैं उचित अगर फाइंड करूँ, ठीक है, तो जैसे मैंने जस्ट कॉपी किया, आपको तो टाइप करना होगा, तो जहाँ भी उचित होगा ना वो उस चीज़ को फाइंड करेगा। देखो एक ही मिला, आ, मैं देश करता हूँ या फिर दुनिया शब्द करता हूँ तो दुनिया मेरे ख्याल से चार छः जगह होगा। तो जहाँ जहाँ वो होगा ना, देखो दो जगह है, चार जगह है, एक दो तीन चार, तो वो कहें कि यार दुनिया शब्द जो है ना उसको अंडरलाइन कर दो, ठीक है। तो या तो आप एक एक करके कर सकते हो या फिर आप रिप्लेस का यूज़ कर सकते हो। रिप्लेस कैसे आता है? कंट्रोल एच से आता है, ठीक है, या फिर आप इस पर क्लिक कर दो। तो रिप्लेस में हमें दुनिया को क्या करना है, अंडरलाइन करना है, ठीक है। तो रिप्लेस विथ दुनिया, लेकिन उसकी फॉर्मेटिंग थोड़ी सी हमें बदलनी होगी। फॉर्मेट कर देता हूँ मैं इसको, अंडरलाइन करना था ना, बोल्ड अंडरलाइन कहाँ चला गया, हाँ ये तो रहा।
स्टाइल सिंगल, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, अभी ना फॉर्मेटिंग में रिप्लेस कर दे रहा हूँ। तो देखो ये जहाँ जहाँ दुनिया है ना वहाँ वहाँ पे वो रिप्लेस कर दिया, अंडरलाइन हो गया ऑटोमेटिक। दुनिया को मैंने कुछ नहीं किया, दुनिया को बस केवल वो कर दिया। तो चार छः जगह जितना भी होगा ना वन टाइम में रिप्लेस ऑल करने पर वो ऑटोमेटिक सारे के सारे अंडरलाइन हो जाते हैं, ठीक है। तो ये ऐसे करके आप मल्टी फॉर्मेटिंग कर सकते हैं वन टाइम में रिप्लेसमेंट के ज़रिए। तो फाइंड से आप खोजते हैं चीज़ों को, रिप्लेस से या तो आप शब्द रिप्लेस कर देते हैं या शब्द में फॉर्मेटिंग अप्लाई कर देते हैं, फॉर्मेटिंग के साथ अप्लाई कर देते हैं। जैसे भूमिका शब्द को अगर प-, दस पच्चीस जगह हो, सपोज कीजिए मैं दुनिया को ही करता हूँ, चलो रिप्लेस किया मैंने दुनिया को दुनिया से, और फॉर्मेटिंग फॉन्ट इसमें डिफ़ॉल्ट कर देता हूँ, कुछ है नहीं खास, नन। अभी मैं एक बार इसको रिप्लेस ऑल कर दे रहा हूँ, वापस सही हो गया मेरा सब कुछ। अब मैं दुनिया को ना, अ, वर्ल्ड शब्द से रिप्लेस करता हूँ एंड रिप्लेस ऑल। अभी आप देखो ना सारी जगह ना चार जगह वर्ल्ड वर्ल्ड लिख गए, वर्ल्ड भर वर्ल्ड भर, और ये कहाँ गया, दो नीचे हैं, अच्छा एक दो, हाँ ये रहे, ये दो, ठीक है। तो ऐसे करके आप शब्द तो रिप्लेस कर ही सकते हैं, शब्द में फॉर्मेटिंग भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ये फॉर्मेटिंग है, ठीक है। एडिटिंग एंड सिलेक्ट क्या है, ये सिलेक्ट बेसिकली तब काम करता है जब आपके डॉक्यूमेंट में मल्टी कंटेंट हो, जैसे एक टेबल है, दो चार छः शेप्स हैं और कुछ वाटर मार्क्स हैं। जब आपका कर्सर काम नहीं कर रहा हो, वो बहुत ज़्यादा बिहाइंड टेक्स्ट हो या फिर उनका जो लेआउट है वो चेंजेस हो और आप उस पर क्लिक नहीं कर पा रहे हो, तब ये सिलेक्ट कंटेंट बहुत अच्छे से काम करता है। ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है, पूरे कंटेंट को सिलेक्ट करना है, क्या सिलेक्ट करना है। जैसे चार छः यहाँ पे मैं शेप डाल देता हूँ, इंसर्ट में शेप्स में जाके एक दो, सॉरी वो बार बार ही डालने पड़ेंगे, अच्छा दूसरे दूसरे डाल देता हूँ, ठीक है, ये दो हो गए। अब जैसे सपोज़ कीजिए इनको अपना बिहाइंड टेक्स्ट कर देते हो, इन फ्रंट नहीं करना है मुझे यार, बिहाइंड टेक्स्ट कर दिया मैंने, ठीक है। अब अभी तो फिलहाल ये देखो चौकोर बॉक्सेस पे बन रहा है सिलेक्शन के लिए, लेकिन अगर बाय डिफ़ॉल्ट ये नहीं बन रहा होता तो आप कैसे सिलेक्ट ऑब्जेक्ट पे क्लिक करें और उस ऑब्जेक्ट पे केवल कर्सर ले जाएंगे, क्लिक करेंगे तो वो ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो जाता है, ठीक है। तो ये ऑब्जेक्ट सिलेक्शन के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि कंट्रोल ए करके तो हम बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे ऑल कंटेंट सेलेक्ट कर ही सकते हैं। पर्टिकुलर किसी कंटेंट या ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करने के लिए ये सिलेक्ट ऑप्शन सबसे ज़्यादा सहायता प्रदान करता है। तो इसमें क्या है, क्लिपबोर्ड से लेकर के मैंने एडिटिंग तक सारी चीज़ें क्लियर कर दी हैं। अब इनके जो क्वेश्चंस हैं मैं आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ प्राइम ग्रुप में। देखता हूँ आपने कितना सीखा है। वीडियो को भले दो बार देखो, तीन बार देखो। बेसिक फॉर्मेटिंग मैंने बताई, ज़्यादा डिटेल में अभी नहीं बताया है, तो एक बार देख लीजिए और फिर देखते हैं कितने लोग प्रॉपर फॉर्मेटिंग कर पाते हैं इन बेसिक कमांड्स पर दिए गए क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। ओके।